डाउनलोड कीजिए MM Academy App को, जहां पर आप एग्जाम से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियोस देख सकते हो। लिंक आपको कमेंट सेक्शन में पिन की हुई मिल जाएगी। ये देखिए दोस्तों, क्या ज़बरदस्त कोट बोली गई है कि those who are unaware they are walking in darkness will never seek the light. मतलब जिन लोगों को ये पता ही नहीं है कि वो गलत राह पर चल रहे हैं, जिन लोगों को ये पता ही नहीं है कि वो गलत स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहे हैं, जिन लोगों को ये पता ही नहीं है कि वो गलत किताबें पढ़ रहे हैं, वो लोग कभी सही स्ट्रेटेजी, सही किताबें, सही राह सीख नहीं कर सकते हैं। इसीलिए गाइडेंस की ज़रूरत होती है। इसीलिए बोला जाता है कि अगर प्रॉपर गाइडेंस मिले तो हर इंसान जो है वो सही पाथ पर आ सकता है। सही पाथ अगर आपको मिल जाए, उसके बाद उस पर चलते रहना, आप तेज़ी से चल रहे हो, धीरे चल रहे हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मंजिल तक आप ज़रूर पहुंचोगे। लेकिन सही राह मिलना ये ज़रूरी होता है और सही राह मिलने के लिए प्रॉपर गाइडेंस का होना ये ज़रूरी होता है, और वो भी आपको तय करना होता है कि किससे प्रॉपर गाइडेंस लेना है। इसीलिए अगर आपको पता ही नहीं है तो फिर आपको वो मिलेगा ही नहीं, लेकिन जब आपको पता चल जाएगा उसके बाद जो लाइट है, जो, जो अंधकार है, उससे आप छुटकारा ज़रूर पाओगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक कोर्स जो है वो लॉन्च किया गया है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, जो है कंबाइंड एग्ज़ाम के लिए, जो एमपीएससी की कंबाइंड एग्ज़ाम होती है उसके लिए कोर्स लॉन्च किया गया है। और इस कोर्स में आपको सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलेगी। टोटल 50 दिन का ये कोर्स रहने वाला है। कंबाइंड एग्ज़ाम मतलब P S I, S T I, A S O के लिए। अब इसमें आपको अलग-अलग जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर अगर आपको कोड ज्वाइन करना है तो रेफरल कोड आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा MM बीन, क्योंकि यहाँ पर लाइव सेशंस होने वाले हैं। लाइव सेशन में मैं भी यहाँ पर एक सेशन ले रहा हूँ करंट अफेयर्स का, जहाँ पर सारे करंट अफेयर्स जो है, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से रिलेवेंट है, इंपॉर्टेंट है, वो सब यहाँ पर कवर किए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक बार सब्सक्रिप्शन लेना है, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, M C Qs, previous year questions, P D F सब आपको मिलेंगे। इंटरेक्टिव लेसन्स आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर आप टीचर्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हो, डाउट्स आपके क्लियर हो सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जनरल साइंस जो है उसका भी यहाँ पर आपको एक बैच नज़र आएगा। जनरल साइंस में भी आपके बहुत सारे क्वेश्चंस निकलते हैं, तो ये भी आपका क्लियर कट लिया जाएगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो सी सेट का पेपर है वो भी लिया जाएगा। तो सी सेट का पेपर जो है, मतलब सी सेट का जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, काफ़ी ज़्यादा आते हैं, तो वो भी यहाँ पर कवर किए जाएंगे। मतलब ये काफ़ी हाई स्कोरिंग बैच है जिसमें आपको बहुत अच्छे मार्क्स जो है वो मिल सकते हैं कंबाइंड एग्जाम में। तो अगर आपको क्लियर करना है तो जल्द से जल्द यहाँ पर सब्सक्रिप्शन जो है वो लीजिए और इस बैच को ज्वाइन कीजिए। उसके लिए आपको कोड इस्तेमाल करना है, रेफरल कोड MM बीन। तो जल्द से जल्द MM बीन ये कोड का इस्तेमाल करके आप सब्सक्रिप्शन लीजिए और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। आज हम 18 अप्रैल का जो एनालिसिस है वो देखने वाले हैं। तो इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट करूंगा मैं Mayur Mogre.
सबसे पहले मैप बेस्ड एक्सरसाइज देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो स्टेट है, ये स्टेट कौन सा है ये आपको बताना है। आप सभी बहुत अच्छी तरीके से पार्टिसिपेट कर रहे हो, लेकिन फिर भी बहुत कम लोग जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी इसमें पार्टिसिपेट करोगे, क्योंकि इससे आप ही का फ़ायदा होगा। क्योंकि स्टेट के बारे में भी आपको काफ़ी बार सवाल जो है वो पूछे जाते हैं, मतलब कौन से लैटिट्यूड पे हमें देखने को मिल रहा है, कौन से लॉन्गिट्यूड पे देखने को मिल रहा है, उसी के साथ एरिया, फ्लोरा, फौना, कौन कौन से नेशनल पार्क्स है, कौन कौन सी बर्ड सेंचुरीज है, कौन कौन से नेशनल बर्ड्स या फिर एनिमल्स वहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो आपको एग्जाम में पूछी जा सकती है। इसीलिए अगर आप उसके रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन आपको पता है वो अगर लिखते हो, या फिर अगर आपको स्टेट का नाम पता है उसके बाद गूगल करते हो, उसके बाद इन्फॉर्मेशन पढ़ते हो और उसके बाद फिर कमेंट सेक्शन में लिखते हो, तो आपके लिए बहुत बेटर रहेगा। इसीलिए वीडियो को पॉज कीजिए, इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन लिखिए और फिर वीडियो को रिज्यूम कीजिए। आप मुझे Facebook, instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप मुझे टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हो। लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और जो MM एकेडमी है उस पर जो भी वीडियो रिलीज़ होते हैं, जो भी वीडियो अपलोड करता हूं मैं रेगुलरली रोज़, तो उसकी भी जो नोटिफिकेशन है वो टेलीग्राम चैनल पर ही मैं दे दिया करता हूं। यहाँ पर हम एक्सप्लेन सेक्शन देखते हैं। तो इसमें ये वाला जो आर्टिकल है ये केसेस किस तरीके से डबल हुए हैं उसके बारे में बात कर रहा है। अब देखिए केसेस जो है हमें डबल होते हुए देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर आप देखोगे इसराइल, यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर इंडिया हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर बताया गया है कितने दिनों में जो केसेस है वो डबल हो रहे हैं, ठीक है। तो मतलब हज़ार तक अगर आप देखोगे तो ये ब्लू लाइन आपको देखने को मिलेगी, फिर मतलब पंद्रह सौ से साढ़े तीन हज़ार के आसपास जो रेड लाइन है वो देखने को मिलेगी। तो आप देख सकते हो किस तरीके से जो केसेस है वो यहाँ पर डबल होती हुई हमें देखने को मिल रही है। तो यही चीज़ यहाँ पर बताई गई है। तो कितने दिन लग रहे हैं, किस तरीके के लग रहे हैं, तो ये सारी चीज़ों पर हमने कई बार नज़र जो है वो डाली हुई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आज के न्यूज़पेपर की आती है जो आरबीआई ने यहाँ पर चेंजेस किए हैं। आरबीआई ने जो यहाँ पर सेकेंड मास्टर स्ट्रोक जो है वो चला है, इसके रिगार्डिंग हमें बहुत कुछ देखने को मिलने वाला है। तो क्या-क्या यहाँ पर चेंजेस किए गए हैं और एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे किस-किस तरीके से उसका जो परिणाम है वो यहाँ पर इकोनॉमी पर पड़ सकता है। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ये जो आर्टिकल है ये होने वाला है। ये वाला आर्टिकल भी आरबीआई जो है उसने जो चेंजेस किए हैं उसी के बारे में है। ये वाला आर्टिकल आप देखोगे तो ये वाला आर्टिकल आप देखेंगे क्योंकि इसमें क्या किया गया है, क्रिटिसिज्म किया गया है, लेकिन कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म किया गया है। जो मोदी जी ने सात पॉइंट बताए थे जब वो लास्ट टाइम आए थे, जब उन्होंने लॉकडाउन एक्सटेंड किया था, मतलब लॉकडाउन 2.0 जब शुरू किया गया था, उस टाइम पर उन्होंने सात पॉइंट कहे थे कि सात चीज़ें मुझे आपके सात चीज़ों में सात चाहिए। तो यहाँ पर ये जो सात चीज़ें हैं और उसके बाद उसे एनालाइज भी इस आर्टिकल के ज़रिए किया गया है। ये वाला आर्टिकल बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, इंडिया, पाकिस्तान, टर्की, ये सारी बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। और ये वाला जो आर्टिकल है माइग्रेंट्स के बारे में बात कर रहा है। अब माइग्रेंट्स के बारे में हमने कई बार डिस्कशन जो है वो किया हुआ है।
और ये वाला जो आर्टिकल है, ये वाला आर्टिकल जो बीजेपी के स्पोक पर्सन है उनके द्वारा लिखा गया है। तो बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर पूरी तारीफ जो है वही यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो न्यूट्रल और कंस्ट्रक्टिव जो आर्टिकल है वो हमें ये वाला देखने को मिलता है। ये वाला आर्टिकल हम उसी के साथ देखने की कोशिश करेंगे। ये वाला आर्टिकल हमने ऑलरेडी कवर किया हुआ है। और ये वाला जो आर्टिकल है टेस्टिंग के बारे में बात कर रहा है, मतलब यहाँ पर इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है, डाइवर्सिटी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो जो टेस्टिंग है, अब देखिए बट ऑब्वियस है कि यहाँ पर टेस्टिंग जो है जितनी ज़्यादा होगी उतने ज़्यादा केसेस भी सामने आएंगे। बाकी अगर हम कंट्रीज़ देखते हैं, यूएसए देखिए, जो भी कंट्रीज़ है तो वो कंट्रीज़ में टेस्टिंग जो है काफ़ी फास्ट हो रही है, काफ़ी ज़्यादा हो रही है। लेकिन इंडिया में भी अब जो टेस्टिंग है उसे बढ़ा दिया गया है और पहली बार ऐसा हुआ है कि जो कर्व है वो थोड़ा यहाँ पर नीचे आता हुआ हमें देखने को मिला है, वो हम आगे देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो, पहले तो हम बात करते हैं जो कोरोना वायरस केसेस किस तरीके से हो रहे हैं। तो यहाँ पर two two five zero seven three seven इस तरीके से कोरोना वायरस केसेस जो है ऑल ओवर द वर्ल्ड देखने को मिल रहे हैं। डेथ अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर one lakh fifty four thousand के ऊपर डेथ जो है वो चली गई है। उसी के साथ सबसे ज़्यादा केसेस हमें यूएसए में देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद Spain, Italy, France, Germany, UK, China, इस तरीके से हमें केसेस जो है वो देखने को मिल रहे हैं। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर हम इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में 14,354 इस तरीके केसेस यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर अगर आप केसेस देखोगे तो एक्चुअल में 78 यहाँ पर सरकार की तरफ से आया है 14,378। अब देखिए थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन जो है वो हमें देखने को मिलता ही है कि केसेस एक्चुअल में तो गवर्नमेंट की तरफ से इतने आए हैं 14,378 केसेस यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। डेथ अगर हम देखते हैं तो 486 डेथ जो है वो देखने को मिल रही है। सरकार के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो 480 डेथ जो है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। उसी के साथ साथ रिकवर्ड भी 2000 लोग जो है यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके से सिनारियो हमें देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ लॉकडाउन जो है क्या उसने मदद की है, तो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है लॉकडाउन की वजह से काफ़ी ज़्यादा मदद हमें यहाँ पर केसेस में देखने को मिली है। यहाँ पर आप देखिए जो फर्स्ट अप्रैल है, यहाँ पर सेकेंड वीक शुरू हो रहा है, यहाँ से आप देखिए यहाँ पर जो केसेस है उसमें बढ़ोतरी हुई थी। उसी के साथ साथ यहाँ पर थोड़ा ये हुआ, उसके बाद से आप देखिए जहाँ से ये जो लॉकडाउन है वो हमें देखने को मिल रहा था तो 14, फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए आज के एट प्रेजेंट कंडीशन में जो केसेस है वो यहाँ पर नेचुरली कम आई है। तो इसीलिए हम ये बोल सकते हैं कि जो लॉकडाउन है उसकी वजह से हमें यहाँ पर काफ़ी फ़र्क जो है वो देखने को मिल रहा है, काफ़ी फ़ायदा जो है वो भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर ऑफिशियल गवर्नमेंट डाटा जो है उसके ऊपर ये बेस्ड है, जो गवर्नमेंट डाटा दिया गया है उसके ऊपर एक ग्राफ लिया गया है। तो हमें देखने को मिल रहा है जो रेट है वो यहाँ पर काफ़ी लोअर हमें देखने को मिल रहा है।
आइए हम यहाँ पर बात करते हैं कि अब राज्य सरकारें जो आरबीआई है उससे किस तरीके से ज़्यादा पैसा ले पाएगी। और बट ऑब्वियस है जो राज्य सरकारें हैं उनके पास पैसों की काफ़ी कमी है। अगर वो आरबीआई से पैसा ले सकती है तो फिर वो खर्च बहुत अच्छी तरीके से कर पाएगी। तो ये पूरा जो सिनारियो है, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर समझेंगे। आरबीआई ने कौन-कौन से और चेंजेस किए हैं वो भी यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आरबीआई ने यहाँ पर क्या किया है, तो आरबीआई जो है उसने हमने रिवर्स रेपो रेट यहाँ पर कम कर दिया है 3.75% पर। रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, मैंने कई बार आपको repo rate, reverse repo rate ये समझाया हुआ है, लेकिन फिर भी जो नए ज्वाइन हुए हैं शॉर्ट में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि repo rate, reverse repo rate क्या होता है। अब हम यहाँ पर बैंक में पैसा जमा करते हैं। बैंक के पास फॉर एग्जांपल हंड्रेड रुपीज़ जमा हो गए, डिपॉजिट हो गए। अब बैंक को ये सौ रुपये पर हमें इंटरेस्ट रेट देना पड़ता है, फॉर से तीन परसेंट का इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं। तो मतलब बैंक को वापस कितने करने पड़ेंगे मुझे, वन हंड्रेड एंड थ्री रुपीज़ वापस करने पड़ेंगे। अब ये जो बैंक अपनी जेब से तीन रुपये मुझे दे रही है, तो क्या ये दान कर रही है, चैरिटी कर रही है? बिल्कुल नहीं। बैंक हम जो पैसा डिपॉजिट करते हैं उस पर ज़्यादा पैसा कमाती है, है ना। मूवी देखी है ना आपने कि इक्कीस दिन में पैसा डबल, तो आप इक्कीस दिन में हमें देते हो तो आपको कितना मिलता है, हम चौदह दिन में डबल ले लेते हैं जिस कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं। तो इसी तरीके का चीज़ें वो देखने को मिलती है कि बैंक जो है वो ज़्यादा प्रॉफिट कमाती है हमारे सौ रुपये पर और हमें एक सौ तीन रुपये देगी। अब कैसे कमाएगी, तो बैंक लोन में देगी। लोन में इन्हें अगर लोन चाहिए तो ये सौ रुपये जो है इन्हें लोन में दे देगी और इनसे इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगी पाँच परसेंट। मतलब ये जो बंदा है इसे कितने देना पड़ेगा बैंक को, इसे देना पड़ेगा एक सौ पाँच रुपये। तो बैंक को मिल रहे हैं यही सौ रुपये जो हमने डिपॉजिट किए उस पर बैंक को मिल रहा है एक सौ पाँच और बैंक हमें दे रही है एक सौ तीन, मतलब कि टोटल बैंक को दो रुपये का यहाँ पर फायदा हो रहा है। इस तरीके से बैंक जो है प्रॉफिट कमाती है। मगर अगर बैंक को लोन लेने के लिए ज़्यादा लोग आ गए, बहुत ज़्यादा लोग आ गए, लेकिन बैंक के पास उतने डिपॉजिट नहीं है, बैंक को पैसों की ज़रूरत है, तो बैंक क्या करेगी, तो बैंक लेगी बैंकर्स ऑफ बैंक से पैसा। कैसे, तो आरबीआई से पैसा लेगी। बैंक बोलेगी आरबीआई को थोड़ा पैसा दे दो, थोड़ा पैसा दे दो, थोड़ी सी तो लिफ्ट करा दो। तो यहाँ पर आरबीआई से वो सौ रुपये ले रही है, आरबीआई से सौ रुपये ले रही है तो आरबीआई के दान में दे रहा है, आरबीआई के फ्री में दे रहा है? नहीं, आरबीआई भी कुछ इंटरेस्ट चार्ज करता है। फॉर से आरबीआई यहाँ पर चार्ज कर रहा है पाँच परसेंट का इंटरेस्ट रेट कि हम यहाँ पर पाँच परसेंट से लेंगे। तो बैंक को वापस कितने करने पड़ेंगे आरबीआई को, एक सौ पाँच रुपये वापस करने पड़ेंगे। सही बात है। अब यहाँ पर एक सौ पाँच रुपये वापस करने पड़ेंगे तो ये सौ रुपये पर भी क्या बैंक सिर्फ पाँच परसेंट ही इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगी? अगर पाँच परसेंट करती है तो इसे एक सौ पाँच रुपये देना पड़ेगा, फिर बैंक को भी आरबीआई को एक सौ पाँच देना पड़ेगा, बैंक को कोई प्रॉफिट नहीं होगा। अब ये मैं आपको एकदम एकदम शॉर्ट में समझा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि एकदम डिटेल में मैंने एनिमेशंस के साथ जो फोटो इधर से उधर जा रहा है उसके साथ मैंने कई बार आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो यहाँ पर एक सौ पाँच रुपये जो है बैंक को क्या प्रॉफिट होगा, जीरो रुपी प्रॉफिट होगा।
इसीलिए यहाँ पर क्या करेगी, अगर आरबीआई पाँच परसेंट चार्ज कर रही है तो बैंक यहाँ पर ज़्यादा चार्ज करेगी, ये सौ रुपये पर कितना चार्ज करेगी, फॉर से आठ परसेंट चार्ज कर रही है। तो ये बंदा अब कितने देगा बैंक को, एक सौ आठ रुपये देगा। बैंक आरबीआई को कितने देगी, एक सौ पाँच रुपये देगी। यहाँ पर तीन रुपये बैंक को प्रॉफिट हो गया। इस तरीके से बैंक जो है वो प्रॉफिट कमाती है। अब जिस इंटरेस्ट रेट पर आरबीआई बैंक को पैसा देती है उसे हम कहते हैं रेपो रेट। उसे क्या हम कहते हैं, रेपो रेट। इतना आइडिया आपको क्लियर हो गया है। अब यहाँ पर आरबीआई अगर रेपो रेट बढ़ाती है तो बैंक अपने ब्याज दर बढ़ाएगी प्रॉफिट के लिए। अगर आरबीआई अपने रेपो रेट कम करती है तो जो बैंक है वो भी अपने जो ब्याज दर है वो कम कर सकती है, है ना, कर सकती है। तो ये सिनारियो हमें देखने को मिलता है। अगर बैंक अपने ब्याज दर कम करती है तो लोग ज़्यादा लोन लेंगे, ज़्यादा खर्च करेंगे, ज़्यादा इकोनॉमी बढ़ेगी, है ना। इसलिए आरबीआई जो है वो इन्फ्लेशन कम ज़्यादा करने के लिए अपने रेपो रेट कम ज़्यादा करती रहती है। अब यहाँ पर दूसरी चीज़ आती है रिवर्स रेपो रेट। अब फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर क्या हो रहा है, बैंक के पास, बैंक के पास आ गए हैं एक हज़ार रुपये, ठीक है, डिपॉजिट में आ गए एक हज़ार। अब ये एक हज़ार पे आरबीआई को इंटरेस्ट तो देना ही है जिन्होंने डिपॉजिट किया है। अब लोन के लिए कम लोग आए हैं। लोन के लिए क्या हुआ है कि यहाँ पर सिर्फ एक इंसान आया है, वो भी सिर्फ पाँच सौ रुपये मांग रहा है। अब पाँच सौ रुपये, ये एक हज़ार में से पाँच सौ रुपये जो है लोन में चले गए। अब बैंक के पास पाँच सौ रुपये पटे पड़े हुए हैं। अब बैंक बिल्कुल भी बिल्कुल भी इस तरीके का बिजनेस नहीं कर सकते जहां पर उसके पास पाँच सौ रुपये जो है वो पड़े रहे, क्योंकि अगर पाँच सौ रुपये पड़े रहते हैं इस पर इंटरेस्ट तो देना ही है, मतलब बैंक को नुकसान हो रहा है। तो बैंक क्या करेगी, लोन देने की कोशिश करेगी, लेकिन अगर लोन नहीं जाता है तो फिर बैंक क्या करती है, बैंक जमा करती है उसके बैंक में, मतलब आरबीआई में। बैंक ये जो पाँच सौ रुपये है ये जमा करेगी आरबीआई में, आरबीआई में जमा करेगी। अब आरबीआई में पैसा जमा करने के लिए आरबीआई कुछ इंटरेस्ट जो है वो इस बैंक को देगा। जैसे बैंक हमें देती है ना डिपॉजिट करने पर, वैसे ही बैंक अगर डिपॉजिट करती है तो आरबीआई भी कुछ इंटरेस्ट है चार्ज करता है। तो ये कितना चार्ज करेगा, फॉर से अगर ये तीन परसेंट चार्ज करता है तो यहाँ पर कितना मिलेगा, बट ऑब्वियस है कि नौ रुपये जो है वो एक्स्ट्रा यहाँ पर, अ, जो बैंक है आरबीआई से बैंक को मिलेंगे, बराबर है। तो इस तरीके से ये जो इंटरेस्ट रेट होता है, जिस इंटरेस्ट रेट पर बैंक आरबीआई में रख सकती है उसे हम कहते हैं रिवर्स रेपो रेट। क्या कहते हैं, रिवर्स रेपो रेट। तो अब यहाँ पर आरबीआई जो है उसने क्या किया है, जो रिवर्स रेपो रेट है उसे 3.75% कर दिया है। 3.75% पहले ज़्यादा था, मतलब क्या हो रहा था कि बैंक ब-, बहुत ही एनकरेज हो रही थी कि चलो हम यहाँ पर डिपॉजिट कर लेते हैं, चलो लोन में नहीं जा रहे ना पैसे तो हम यहाँ पर डिपॉजिट कर देते हैं, हम आरबीआई में डिपॉजिट कर देते हैं। लेकिन अब यहाँ पर क्या किया है आरबीआई ने, क्या किया है कि अब यहाँ पर अपने जो रिवर्स रेपो रेट है 3.75% कर दिया है। मतलब यहाँ पर क्या होगा, अगर बैंक ने सौ रुपये जमा किए तो आरबीआई वापस कितने करेंगे, सिर्फ एक सौ तीन पॉइंट रुपीज़ जो है वापस करेगी, है ना। तो अब बैंक जो है वो एनकरेज होगी क्या आरबीआई में जमा करने के लिए? नहीं, बैंक सोचेंगे इतने कम मिल रहे हैं हमें, 3.5% जो है वो तो हमारे इंटरेस्ट रेट जा रहे हैं, तो इसलिए हमें फ़ायदा सिर्फ 0.75 रुपीज़ का हो रहा है, इससे अच्छा है कि हम लोन में ही देते हैं, कम ब्याज दर में देंगे, लोन ज़्यादा प्रोवाइड करेंगे। और एट प्रेजेंट की सिचुएशन क्या है कि लोगों का कंजम्पशन नहीं हो रहा है, तो हमारी इकोनॉमी जो है बहुत नीचे जा रही है। कंजम्पशन होना ज़रूरी है। कंजम्पशन मतलब लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा दिया जाए जिससे कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा खरीदी करें। ज़्यादा खरीदी करेंगे तो कंजम्पशन इंक्रीज होगा, जिससे कि इंडस्ट्रीज़ को फ़ायदा होगा, कंपनीज़ को फ़ायदा होगा। जैसे कि गाड़ियाँ जो है उसका सेल नहीं हो रहा है तो मोटर ऑटोमोबाइल सेक्टर पूरा नीचे जा रहा है, ठप बैठ रहा है, है ना। तो ऐसे सिनारियो में इन्हें ऊपर लाने के लिए कंजम्पशन ज़रूरी है। कंजम्पशन के लिए लोगों के हाथ में पैसा देना ज़रूरी है। पैसा देने के लिए जो ब्याज दर है वो कमाना ज़रूरी है। और इसीलिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि अगर यहाँ पर जो बैंक है वो अगर डिमोटिवेट हो जाती है आरबीआई में जमा करने के लिए, तो कोशिश करेगी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ब्याज दर में, कम ब्याज दर में लोन जो है वो प्रोवाइड करे। इससे क्या होगा, लोगों के हाथ में पैसा आएगा, हमारी इकोनॉमी जो है वो बूम होगी। तो ये यहाँ पर जो है रिवर्स रेपो रेट कम करने के पीछे का आरबीआई का एक कारण है। दूसरा यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, अब देखिए हमारे यहाँ पर पहले ट्विन बैलेंस शीट प्रॉब्लम था। ट्विन बैलेंस शीट प्रॉब्लम में क्या था, जो बैंक्स है, जो कमर्शियल बैंक्स है, उनके जो मतलब लॉस में जा रहे हैं, दूसरी जो कंपनीज है, कंपनीज यहाँ पर लॉस में जा रही थी। लेकिन अब ये ट्विन बैलेंस शीट प्रॉब्लम जो है फोर बैलेंस शीट प्रॉब्लम में तब्दील हो गई है। मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो रियल इस्टेट है वो भी यहाँ पर ठप बैठा हुआ है, रियल इस्टेट भी कोई नहीं खरीद रहा है, और जो एनबीएफसी है वो भी पूरी लॉस में जा रहे हैं, जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज हैं, इंस्टीट्यूशंस है, वो भी लॉस में जा रहे हैं। अब इसमें हमें ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देखने को मिलते हैं जो कि चार है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज है और प्राइमरी डीलर्स है। अब इसमें अगर हम ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देखते हैं जिसमें NABARD, SIDBI, NHB, EXIM bank, export import की जो होती है एग्जिम बैंक, अगर ये हम देखते हैं तो इसे आरबीआई 50,000 करोड़ रीफाइनेंस सपोर्ट जो है प्रोवाइड करने वाली है। क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, नाबार्ड ये सब क्या करते हैं, ये सब रूरल एरिया में खर्च करते हैं। रूरल एरिया में खर्च करेंगे तो रूरल इकोनॉमी बढ़ेगी या कम होगी? बट ऑब्वियस से बढ़ेगी। तो रूरल इकोनॉमी को यहाँ पर बढ़ाने के लिए यहाँ पर इन लोगों के हाथ में पैसा जो है वो रहना ज़रूरी है, तब जाकर वो खर्च कर पाएंगे। लेकिन लिक्विडिटी प्रॉब्लम हो रही है, इनको भी नुकसान होने के लिए इनके हाथ में भी पैसा नहीं है, तो इसीलिए आरबीआई 50,000 करोड़ जो है रीफाइनेंस सपोर्ट दे रही है, जिससे कि इन लोगों के पास पैसा आएगा, ये रूरल इकोनॉमी में खर्च करेंगे, रूरल इकोनॉमी जो है वो बूम पर आएगी। क्लियर है? तो ये दूसरा स्टेप जो है ये आरबीआई के तरफ से यहाँ पर लिया गया है। अब नेक्स्ट और बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप जो यहाँ पर लिया गया है वो ये है कि 60% इंक्रीज किया गया है ways and means advances limit में टू दी स्टेट गवर्नमेंट।
अब वेज एंड मीन्स एडवांसेस, मतलब जिसे हम डब्ल्यू एम ए कहते हैं, ये क्या है? ये एक फैसिलिटी है, एकदम लेमन लैंग्वेज में समझा जाए तो एक फैसिलिटी है जिससे कि सेंटर और स्टेट दोनों आरबीआई से पैसा बोरो कर सकते हैं। जैसे कि हम बैंक से लोन में पैसा बोरो करते हैं, वैसे ही यहाँ पर जो सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट्स है वो आरबीआई से पैसा जो है वो बोरो कर सकती है, उसे ही हम कहते हैं वेज एंड मीन्स एडवांसेस। तो अब यहाँ पर आरबीआई ने क्या किया है, 60% इंक्रीज कर दिया है, जिससे कि अब राज्य सरकारें जो है 60% ज़्यादा पैसा यहाँ पर बोरो कर पाएगी। अब ऐसा क्यों हो रहा है? अब फॉर एग्जांपल यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कुछ पैसा आता है। पैसा कैसे आता है? पैसा आता है हम जो यहाँ पर टैक्स पे करते हैं या फिर जो भी चीज़ें हैं जो इंटरेस्ट रेट आ रहे हैं जिसमें खर्च किए सरकार ने, तो इस तरीके से सरकार के पास पैसा आता है। फिर सरकार जो है, सरकार क्या करती है, खर्च करती है, है ना। सरकार का एक्सपेंडिचर भी होता है अलग-अलग चीज़ों पर, जो रोड कंस्ट्रक्शन हो या फिर वेलफेयर स्कीम्स हो, अलग-अलग इस पर खर्च करती है। अब इसमें जो सरकार के पास पैसा आ रहा है उसका कुछ हिस्सा जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के पास भी दिया जाता है, जो राज्य सरकारें हैं उनके पास भी दिया जाता है, जिससे कि वो भी अपना खर्चा जो है प्रॉपर तरीके से चला सके। क्यों? हमारे यहाँ पर फेडरलिज्म है ना, फेडरलिज्म है तो जो स्टेट गवर्नमेंट्स है उनके पास भी क्षमता रहनी चाहिए, उनके पास भी ताकत रहनी चाहिए, तो यहाँ पर ये दिया जाता है। अब पहले क्या हुआ करता था, पहले हमारे पर वैट था, वैट राज्य सरकारें अपने हिसाब से लगा सकती थी, अपने हिसाब से पैसा उनके पास आ रहा था। लेकिन सरकार ने क्या की, सरकार ने जीएसटी लेकर आ गई। अब जीएसटी में सीजीएसटी और एसजीएसटी होता है, और इतना ही नहीं तो यहाँ पर वैट जो है वो ज़्यादा मिलता था कि राज्य सरकारों को, अब जो जीएसटी उसकी वजह से कम पैसा मिल रहा है। अब इसके वजह से क्या हो रहा है, जो राज्य सरकारें हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, उन्हें नुकसान हो रहा है, उनके पास पैसा इनकम कम आ रही है। इनकम कम आएगी तो एक्सपेंडिचर जो है वो कम होगा या ज़्यादा होगा, बट ऑब्वियस से कम होगा। अब ऐसे सिनारियो में जो राज्य सरकार है वो कंपेंसेशन मांग रही थी सेंट्रल गवर्नमेंट से, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भी पैसा कम आ रहा है क्योंकि इकोनॉमी में बहुत बड़ा स्लो डाउन है, लोग जो है वो खर्च नहीं कर रहे तो जीएसटी से पैसा नहीं आ रहा है, सारी इंडस्ट्रीज ठप बैठी हुई है तो जो कॉर्पोरेट टैक्स है वो नहीं आ रहा है, और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो इनकम है वो लोगों की नहीं हो रही है, लोग ज़्यादा बेरोजगार है, इसी वजह से यहाँ पर जो, अ, इनकम टैक्स है वो भी नहीं आ रहा है। तो सरकार के पास ही पैसा कम आ रहा है तो यहाँ पर कंपेंसेशन जो है प्रॉपर तरीके से सरकार राज्य सरकारों को नहीं कर पा रही है। अब इसमें कोविड नाइन्टीन से लड़ने की बात बोलो या कोई भी चीज़ बोलो, राज्य सरकारें जो है उनका यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। उनके पास अगर पैसा है, उनके पास अगर फाइनेंशियल पावर है तो वो अच्छी तरीके से लड़ पाएगी। तो यहाँ पर राज्य सरकारों के पास बहुत बड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि हॉस्पिटल्स में बेड अरेंज करो, ये सारी चीज़ें करो, बहुत सारी चीज़ें होती है ना। तो ये सारी चीज़ों के लिए जो राज्य सरकारें हैं वो सक्षम नहीं है, कंप्लीटली डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है केंद्र सरकार पर। अगर उन्हें कोई मेजर्स लेने हैं तो वो सक्षम नहीं हो पा रहे हैं। तो ऐसे सिनारियो में जो राज्य सरकारें हैं वो क्या कर सकती है, या फिर जो भी सरकार है वो क्या करती है अगर उन्हें पैसा ज़्यादा चाहिए एक्सपेंडिचर करने के लिए। क्योंकि देखिए मैंने आपको कहा है इकोनॉमी चार पैरामीटर्स में गिनी जाती है, एक है कंजम्पशन, दूसरी है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, तीसरी है इन्वेस्टमेंट और चौथी है एक्सपोर्ट। कंजम्पशन कम हो रहा है, लोगों के हाथ में पैसा नहीं है। उसी के साथ साथ यहाँ पर इन्वेस्टमेंट नहीं हो पा रही क्योंकि लोग खर्च ही नहीं कर रहे हैं, तो कंपनीज को प्रॉफिट नहीं हो रहा है, कंपनीज को नुकसान हो रहा है। नुकसान होगा तो इन्वेस्टमेंट आएगा क्या नहीं आएगा, एक्सपोर्ट भी नहीं हो पा रहा है, तो बचा क्या आप गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, वो भी नहीं कर रही है सरकार, लेकिन फिर भी अब उन्हें करना पड़ेगा, मजबूरन गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा। एक्सपेंडिचर करने के लिए ज़्यादा पैसा उनके पास आना चाहिए। अब यहाँ पर नॉर्मल तरीके से तो पैसा नहीं आ रहा है टैक्सेस के जरिए, तो अब यहाँ पर क्या ये होता है सरकार के पास कि बॉन्ड्स इशू किए जाए। बॉन्ड्स, बॉन्ड्स क्या होता है? जेम्स बॉन्ड नहीं, यहाँ पर क्या होता है कि एक बॉन्ड रिलीज कर देती है जिसकी फेस वैल्यू फॉर से हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। मतलब मुझे अगर बॉन्ड खरीदना है तो मैं सौ रुपये में बॉन्ड खरीदूंगा और मुझे इस पर इंटरेस्ट रेट मिलेंगे, फॉर से टेन परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलता है तो मुझे मैच्योरिटी के बाद एक साल के बाद एक सौ दस रुपये सरकार दे देगी। मुझे सौ रुपये किसको देने हैं? सरकार को देने हैं। तो इस तरीके से सरकार के पास सौ रुपये आ गए। तो बॉन्ड के जरिए सरकार जो है पैसा गैदर करती है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है? इसमें प्रॉब्लम यह है कि हायर इंटरेस्ट रेट पर वापस करने पड़ते हैं पैसे। मैच्योरिटी होने के बाद एक सौ दस रुपये सरकार को वापस करने पड़ेंगे ना। हायर इंटरेस्ट रेट नहीं अगर रखते हैं बॉन्ड का, कम रखते हैं तो लोग अट्रैक्ट नहीं होंगे, लोग बॉन्ड नहीं खरीदेंगे। हायर इंटरेस्ट रेट रखते हैं तो जो सरकारें हैं उन्हें ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। ये प्रॉब्लम्स देखने को मिल रहा है। तो इसीलिए यहाँ पर क्या किया गया है, आरबीआई के द्वारा बोला गया है कि मैं हूं ना, और इसीलिए यहाँ पर आरबीआई क्या करेगी, अब यहाँ पर जो स्टेट गवर्नमेंट्स है उन्हें भी लोन प्रोवाइड करेगी सिक्सटी परसेंट ज़्यादा, जितना देती थी उससे अब साठ प्रतिशत ज़्यादा यहाँ पर दिया जाएगा। और वो भी कौन से रेट पर दिया जाएगा, तो मिनिमल रेट, मतलब जो रेपो रेट है, मतलब फॉर से कि फोर पॉइंट फोर परसेंट का रेपो रेट चल रहा है तो फोर पॉइंट फोर परसेंट के इंटरेस्ट रेट पर ही यहाँ पर लोन जो है राज्य सरकारों को दिया जाएगा, जिससे कि अब राज्य सरकारें जो है वो यहाँ पर पैसा ले पाएगी और कम ब्याज दर पर उन्हें वापस चुकाना पड़ेगा। तो ये चीज़ खास चीज़ यहाँ पर लाई गई है। अब यहाँ पर क्या होगा, जो राज्य सरकारें हैं वो ज़्यादा पैसा लेगी, ज़्यादा पैसा लेगी तो ज़्यादा वो खर्च कर पाएगी। जो भी मिसमैनेजमेंट हो रहा है, मिसमैच जो यहाँ पर हो रहा है, और ये कम टाइम के लिए होता है, ठीक है। जो ये पैसा उधार लेती है सरकारें, जो राज्य सरकार लेती है, कम दिनों के लिए होता है, कुछ दिनों के लिए ही होता है, ठीक है। तो ये जो मिसमैच हो रहा है यहाँ पर, जो एक्सपेंडिचर और इनकम का, इसे यहाँ पर जो राज्य सरकारें हैं ये पूरा कर सकती है। तो ये चीज़ आरबीआई की तरफ से यहाँ पर देखने को मिलती है। यहाँ पर आप देख सकते हो गवर्नमेंट बॉन्ड यील्ड और जो आरबीआई रेपो रेट है, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रेपो रेट, यहाँ पर आप देख सकते हो गवर्नमेंट बॉन्ड, उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हो वेटेड एवरेज। तो यहाँ पर जो रेपो रेट है काफ़ी कम चल रहा है, तो इसके वजह से जो राज्य सरकार है कम इंटरेस्ट रेट पर उन्हें यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो मिल पाएगी।
तो अब मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पूरा सिनारियो यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि राज्य सरकारें किस तरीके से आरबीआई से ज़्यादा पैसा ले पाएगी और ज़्यादा खर्च कर पाएगी, जिससे कि हमारी जो इकोनॉमी है उससे हम आगे बढ़ सकते हैं और उससे हम ओवरकम कर सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट जो आर्टिकल आ रहा है वो ये है कि यहाँ पर जो मोदी जी है उन्होंने सात चीज़ें कही थी, लोगों का साथ यहाँ पर मांगा था सात चीज़ों में। पहली चीज़ यहाँ पर कौन सी थी कि जो एल्डर्स है, मतलब जो बुजुर्ग है, उनको यहाँ पर रखवाली उनकी की जानी चाहिए, स्पेशली जो, जो मतलब एलिमेंट्स में है उनकी यहाँ पर जो देखभाल है वो की जानी चाहिए। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे सरकार की तरफ से जो सोशल सिक्योरिटी है वो क्या दी गई, ठीक है, हम ध्यान रखेंगे, मतलब इतना अगर है कि जो बुजुर्ग है उनका यहाँ पर ध्यान रखा जाना चाहिए, तो फिर सोशल सिक्योरिटी पेंशन जो है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो प्रोवाइड की जा रही है वो सिर्फ दो सौ रुपये पर महीना, इतनी कम क्यों? फिर जब उनकी देखभाल की जानी है, उनकी जब रखवाली की जानी है, तो फिर उन्हें यहाँ पर सक्षम बनाना चाहिए था केंद्र सरकार ने, जो यहाँ पर नहीं बनाया जा रहा है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर एल्डरली जो है वो आ, मतलब प्रॉब्लम जो है कंटिन्यू फेस करने वाले हैं, है ना, क्योंकि अगर उनकी तबीयत ख़राब होती है, क्योंकि नॉर्मली तबीयत जो है वो ख़राब होती है, वो ख़राब होती है तो फिर फाइनेंशियली उनकी हेल्प जो है सरकार अगर करती थी तो ज़्यादा बेटर होता था। दूसरी चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है कि सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो यहाँ पर फॉलो करने की बात की गई है, है ना। मतलब यहाँ पर क्या बोला गया है उन्होंने, लक्ष्मण रेखा जो है वो यहाँ पर लांघना नहीं है आपको, लक्ष्मण रेखा सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो यहाँ पर बिल्कुल भी लांघना नहीं है। अब यहाँ पर जब ये नहीं लांघना है तो फिर जो जॉब लॉस्ट हो रहे हैं, है ना, जॉब लॉस हो रहे हैं, अगर वो लक्ष्मण रेखा नहीं लांघते हैं तो फिर जो जॉब है वो उनकी जा रही है, पैसे जो है, इनकम जो है वो नहीं आ पा रही है। और केंद्र सरकार जो है कितना यहाँ पर सर जो लोग हैं जिनके पास पैसा नहीं है उन्हें पैसा प्रोवाइड कर पा रहे हैं, बिल्कुल नहीं। इसीलिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि लोग जो है वो लक्ष्मण रेखा मजबूरन लांघ ही रहे हैं और उनका हरण जो है वो किसी न किसी रावण के द्वारा किया ही जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें जो है हमें देखने को मिल रही है। तीसरी चीज़ यहाँ पर हमें देखने को मिलती है कि एक जो आयुष्मान है, आयुष्मान मतलब सॉरी आयुष जो है, आयुष मिनिस्ट्री जो है, उनके द्वारा जो भी गाइडलाइंस दिए जा रहे हैं वो आप प्रॉपर तरीके से फॉलो करो, मतलब जो इम्यूनिटी है वो आपकी स्ट्रांग करो। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो योगा है या फिर आयुष मिनिस्ट्री के द्वारा जो भी बोला गया है, कांडा बोलो या जो भी बोलो, गर्म पानी पियो, ये सारी चीज़ें जो बोली गई है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपने फॉलो करनी चाहिए। तो यहाँ पर देखने लायक बात है कि इंडिया जो है वो यहाँ पर कितनी सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छी एक्चुअल में कर सकता है। जो वार्म वाटर है यहाँ पर रिकमेंड किया गया है, जो योगासन है, मेडिटेशन है वो यहाँ पर किया गया है, लेकिन जो एक्चुअल में चीज़ें हैं मतलब ट्रीटमेंट यहाँ पर कोविड नाइन्टीन को जो एक्चुअल में ट्रीटमेंट है उस पर क्या असर होगा, उसके बारे में क्या किया जाएगा, जो एक्चुअल में उनकी ट्रीटमेंट हो रही है वो क्या प्रॉपर तरीके से हो पा रही है, वो क्या अच्छे तरीके से हो पा रही है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है हमें देखने को मिलती है।
और नेक्स्ट चीज़ जो यहाँ पर देखने को मिलती है वो ये है कि सभी ने आरोग्य सेतु ऐप जो है वो यहाँ पर डाउनलोड करना, ये भी सरकार ने यहाँ पर किया है। अब यहाँ पर सारे क्वेश्चन जो है वो भी रेज हो रहे हैं ऐप पर कि मतलब जो पॉपुलेशन है 50% ऑफ द पॉपुलेशन जो है वो यहाँ पर ऐप इस्तेमाल नहीं कर सकती है, स्मार्टफोन्स नहीं है। उसी के साथ साथ यहाँ पर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जो है वो यहाँ पर ऑन रखना पड़ता है। कितने सारे मोबाइल में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिलती है, तो ये भी प्रॉब्लम देखने को मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो, जो लोग काम कर रहे हैं, मतलब जो पुअर फैमिलीज़ है, उनके लिए यहाँ पर आप एम्पैथी रखो ऐसा बोला गया है और उनकी एम्प्लॉयमेंट से उन्हें निकालो मत, ऐसा भी यहाँ पर बोला गया है। अब देखिए एक तरफ अगर हम देखते हैं तो जो छोटी कंपनीज़ है, छोटी कंपनीज जो यहाँ पर जस्ट शुरू हुई थी तो उन्हें यहाँ पर नुकसान ही नुकसान हो रहा है। मतलब इनके जो पैसे हैं कंटिन्यूसली जा रहे हैं, इनकम कुछ भी नहीं आ रहा है, सैलरीज प्रोवाइड करते रहेंगे, रेंट देते रहेंगे, ये सब कर, कब तक करेंगे? तो इसीलिए यहाँ पर जो सरकार की तरफ से बोला गया है तो इनके लिए भी ये आना चाहिए था कि हम आपको पूरा जो पैसा है वो दे देंगे, लेकिन आप अभी सैलरी जो है वो रोको मत। जितनी भी सैलरीज लोगों की जा रही है वो हमारे तरफ से यहाँ पर 50% 75% जितना भी हो सके उतना यहाँ पर प्रोवाइड करना चाहिए था। तो ये चीज़ जो है, ये चीज़ हमें यहाँ पर लैक नज़र आ रही है। उसी के साथ साथ जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनकी फैमिलीज़ को यहाँ पर हेल्प करो, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर क्या हो रहा है, जो हंगर है, स्टारवेशन है, जो, जो मतलब गरीबी है, ये बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। और यहाँ पर लॉकडाउन होने की वजह से क्या हो रहा है, लोगों की इनकम जो है ये कम्प्लीटली बंद हो चुकी है। लोगों की इनकम बंद होने की वजह से जो मनरेगा है, ऑप्शन जो है लोगों के पास वो काफ़ी कम है। अब यहाँ पर सरकार जो है 20 तारीख से शुरू करने की बात कर रही है कि मनरेगा जो है वो शुरू हो जाएगा प्रॉपरली, जो सोशल डिस्टेंसिंग है, मास्क है, ये सब के साथ। लेकिन फिर भी कितना बेनिफिशियली हो सकता है ये तो वक्त ही बताएगा। और जो पीडीएस सिस्टम है उसे यहाँ पर स्ट्रॉन्ग सरकार को बनाना चाहिए था, जिससे कि जो गरीब इंसान है उसे एटलीस्ट राशन तो प्रॉपर तरीके से मिलता था। हम तो ये देख रहे हैं राशन डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, लेकिन राशन प्रॉपर तरीके से मिल कहाँ पर रहा है? जैसे अगर हम यूपी बिहार देखते हैं, वहाँ पर राशन सिस्टम इतनी अच्छी नहीं है, पीडीएस सिस्टम इतनी अच्छी नहीं है, तो फिर यहाँ पर यूनिवर्सलाइज करना बहुत ज़रूरी था। नेक्स्ट चीज़ यहाँ पर अभी देखने को मिलती है वो ये है कि यहाँ पर जो कोरोना वॉरियर्स है, जैसे कि डॉक्टर्स, नर्सेस, ये जो वर्कर्स है, इनका यहाँ पर जो सुखरू मतलब रिस्पेक्ट है वो की जानी चाहिए। अब यहाँ पर जो डॉक्टर्स हैं उनकी भी बेनिफिशियल के लिए यहाँ पर जो गवर्नमेंट है उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो है वो करनी चाहिए थी। सबसे पहली चीज़ क्या आती है कि यहाँ पर जो बेसिक नेसेसिटी की चीज़ें हैं वो हमने पहले से हमारे पास रखनी चाहिए। मतलब ये थोड़ी है कि मतलब प्यास लगी तो कुआँ खोदो, है ना। हमारे पास हॉस्पिटल्स कम है, हमारे पास रिसोर्सेज कम है, हमारे पास बेड्स कम है। क्यों?
क्यों आज तक इतने साल तक हमने हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर इतना ध्यान नहीं दिया? क्यों हमने जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है उस पर आज तक इतना ध्यान नहीं दिया? क्यों सब वेलफेयर स्कीम्स पर ही हमने पैसे जो है वो खर्च किए, इनफैक्ट वेस्ट किए? तो ये बहुत बड़ा सवाल जो है वो पैदा होता है, क्योंकि आज अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च करते हैं तो वो वेस्ट नहीं, वो इन्वेस्ट होता था। और जब भी हम इन्वेस्ट करते हैं तो हाई रिटर्न्स मिलते हैं, जब वेस्ट करते हैं तो कुछ भी नहीं मिलता है। और इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि जिस इंसान को ये पता है कि खुद पे पैसा किस तरीके से इन्वेस्ट किया जाए, उसको हाई रिटर्न ज़िंदगी में मिलते रहेंगे। क्योंकि दो तरीके के लोग होते हैं, एक होते हैं जो पैसा इन्वेस्ट करते हैं, जो समय इन्वेस्ट करते हैं, दूसरे होते हैं जो पैसा वेस्ट करते हैं, जो टाइम वेस्ट करते हैं। जो वेस्ट करते हैं उन्हें कुछ नहीं मिलता है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि कहाँ पर किस तरीके से इन्वेस्ट किया जाए जिससे कि आपको हाई रिटर्न्स मिले। फिर उसमें अगर ज़्यादा भी इन्वेस्ट करते हो ना आप, जितना ज़्यादा इन्वेस्ट करोगे उतने आपको हाई रिटर्न्स मिलते रहेंगे। उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये सारी प्रॉब्लम जो है, होम मेड मास्क के बारे में बोला गया। होम मेड मास्क, अब कितने लोग जो है उनके पास ये रिसोर्सेस है कि वो होम मेड मास्क बना सके, है ना, कपड़ों से बनाएंगे। अब कपड़े ही वहाँ पर ख़राब अगर रहते हैं तो फिर कैसे उन्हें बेनिफिट मिल पाएगा। हाँ, इनफैक्ट यहाँ पर अगर आप देखोगे तो चैनल पर सेपरेट वीडियो अवेलेबल है जहाँ पर एक्चुअली में बताया गया है किस तरीके से आप मास्क बना सकते हो, पूरा डेमो दिया गया है। तो मास्क आपके सामने बनाया जा रहा है, तो चैनल पर ही अवेलेबल है, उसकी जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप ज़रूर देखिएगा। तो ये सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट यहाँ पर आ रहा है चाइना जो है उसने एडमिट किया, मतलब फाइनली यहाँ पर चाइना की तरफ से जो है वो बोला गया कि हाँ हमने जो आंकड़े हैं उसमें फेरबदल की थी, मतलब इस तरीके से नहीं लेकिन गलती से गलत कोट हो गए थे, इस तरीके से बोला जा रहा है। तो यहाँ पर जो टोल है, जो डेथ है वो 50% से जो चाइना है उसने यहाँ पर रेस किया है। तो इस तरीके सिनारियो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, मतलब ये पता चलता है कि चाइना जो है वो फेक करता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो दास है, जो आरबीआई गवर्नर है, उन्होंने कहा है कि हमें वी शिफ्ट रिकवरी जो है वो देखने को मिलेगी। मतलब अभी इस तरीके से जा रही है ना पूरी इकोनॉमी, लेकिन इस तरीके से ही बूम आएगी। मतलब क्या होता है, अलग-अलग कर्व होते हैं। एक कर्व कैसा होता है कि यहाँ पर अगर इस तरीके से गिर रही है तो इस तरीके से जो है वो उठना शुरू होगी, क्लियर है, मतलब कुछ समय लगेगा फिर उसके बाद उठना शुरू होगी, इसे हम कहते हैं you curve. एक होती है अगर इस तरीके से गिर रही है तो फिर इस तरीके से जो है इस तरीके से उठना शुरू हो सकती है, मतलब ये होगा लॉन्ग एकदम। तीसरी होती है कि इस तरीके से जा रही है लेकिन इसी तरीके से रह रही है, मतलब फिर से रिकवरी जो है वो हो ही नहीं पा रही है। और एक होता है इस तरीके का we curve जिसमें रिकवरी जो है बहुत ही तेज़ी से उतनी ही रफ्तार से होती है जितनी तेज़ी से गिरी थी। तो यहाँ पर जो आरबीआई गवर्नर है वो कह रहे हैं कि वी शेप्ड रिकवरी हमें देखने को मिल सकती है। फाइनेंशियल ईयर 2022 में 7.4% की ग्रोथ हमें देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पर ये 2 साल से चल रहा है यार, हमें 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी तक पहुंचना था। आप सोचिए 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी कैसे हासिल की जा सकती है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है काफ़ी सारी इकोनॉमी सेक्शन, ये सारी इकोनॉमी सेक्शन की न्यूज़ है। यहाँ पर आप देख सकते हो फ्यूल सेल जो है वो 50% स्लम हो गया है अप्रैल में, पेट्रोल डाउन हो गया है 64%। तो यहाँ पर आप समझ सकते हो कि कंट्रीज़ में जो डिमांड है क्रूड ऑयल की वो कितनी कम हो गई है। इससे हमें पता चलता है कि कोरोना वायरस के असर से कितना ज़्यादा इम्पैक्ट ऑयल इंडस्ट्री को पड़ा है। और उसी के साथ साथ ये भी पता चलता है कि यहाँ पर इन्फ्लेशन और ज़्यादा नीचे आ सकता है। और यहाँ पर सेंटर ने कहा है कि जो रिलीफ है वो यहाँ पर जल्दी प्रोवाइड किया जाएगा, फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा बोला गया है। और एस एन पी जो है उसने फोरकास्ट कट किया है 1.8% पर, जो ग्रोथ है हमारे इंडिया की वो 1.8% पर की है। उसी के साथ साथ यहाँ पर सेंसेक्स जो है ये थोड़ा यहाँ पर देखने को मिल रहा है जब आरबीआई की तरफ से ये जो मूव है वो हमें देखने को मिले। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो, अ, मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से बोला गया है कि जो फोरकास्ट है, मतलब जो यहाँ पर मानसून रहने वाला है नॉर्मल रहने वाला है, जिस तरीके से आता है नॉर्मल रहेगा, मतलब कम नहीं आएगा। मतलब आने वाले टाइम में हम ये समझ सकते हैं कि जो फूड है उसका शॉर्टेज देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर मानसून प्रॉपर नहीं रहेगा, अल नीनो अगर कुछ होता है तो यहाँ पर फूड स्कैरेसिटी हो जाती है। फिर उससे क्या होगा, फूड इन्फ्लेशन इंक्रीज होगा, फूड इन्फ्लेशन इंक्रीज होगा तो ओवरऑल इन्फ्लेशन इंक्रीज होगा। तो ऐसे सिनारियो में क्या होता है कि हमारे यहाँ पर स्टैगफ्लेशन आता है। स्टैगफ्लेशन मतलब क्या है कि ग्रोथ भी नहीं हो रही है और इन्फ्लेशन भी बढ़ता जा रहा है। नहीं तो नॉर्मली क्या होता है, ग्रोथ अगर बढ़ती है मतलब लोगों के हाथ में ज़्यादा पैसा आ रहा है तो फिर लोग ज़्यादा खर्च करते हैं, डिमांड बढ़ती है तो इन्फ्लेशन बढ़ता है। अगर ग्रोथ कम हो गई तो बट ऑब्वियस लोगों के हाथ में पैसा नहीं है, डिमांड नहीं है, तो यहाँ पर इन्फ्लेशन भी कम हो जाएगा। लेकिन ऐसी जब सिचुएशन आती है, स्टैगफ्लेशन मतलब क्या होता है कि यहाँ पर ग्रोथ भी नीचे जा रही है और इन्फ्लेशन भी बढ़ रहा है, तो मॉनेटरी पॉलिसी के अंदर क्या करना चाहिए, इसमें काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर क्या है कि जो, अ, फोरकास्ट प्रोबेबिलिटी है वो ये बताई, बता रही है कि 1 जून से ही यहाँ पर जो मानसून है वो शुरू हो जाएगा और मानसून एकदम नॉर्मल यहाँ पर हमें देखने को मिलने वाला है, मतलब 100% of the long period average यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। तो आइए हम मैप बेस्ड एक्सरसाइज देखते हैं। ये हमारी खूबसूरत धरती और जूम करते हैं तो हमें भारत जो है वो देखने को मिलता है। अब उस स्टेट तक पहुंचने के लिए हमें यहाँ पर आना पड़ेगा और जब हम यहाँ पर आते हैं, जूम करते हैं, तो यहाँ पर वो राज्य, वो स्टेट हमें देखने को मिलता है जो कि है आसाम। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये वो राज्य है जो मैंने आपसे मैप में पूछा था, तो आसाम वो राज्य है, ठीक है। तो अब मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन जो है वो ज़रूर लिखी होगी। ये है हमारे वीडियो का एंड। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।